अठारह देखिए, दिए गए चित्र में ए ओ बटा में ओ सी बी ओ बटा में ओ डी बराबर दिया है एक बटा दो, यानी ये दोनों का अनुपात बराबर है। ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर तो हमें डी सी निकालना है। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है और क्या ज्ञात करना है। दिया है कि ए ओ बटा में ओ सी बराबर बी ओ बटा में ओ डी बराबर एक बटा दो और ए बी बराबर दिया है पाँच सेंटीमीटर। तो ज्ञात करना है, तो ज्ञात करना है, क्या ज्ञात करना है हमें? तो हमें यहाँ पे DC का वैल्यू ज्ञात करना है। चलिए इसका हल देखते हैं। ठीक है, यहाँ देखो ए ओ बटा में ओ सी बराबर बी ओ बटा में ओ डी, यह दिया है ना, चलिए ये दोनों बराबर है। अच्छा, एंगल ए ओ बी बराबर एंगल सी ओ डी भी हो जाएगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल से, शीर्षाभिमुख कोण से, यह कोण इस कोण के बराबर। तो यह दोनों कोण आपस में बराबर, और इतना बटा इतना और इतना बटा इतना, यानी कि इसके अंतरित करने वाली भुजा का अनुपात भी बराबर, यानी कि यहाँ कह सकते हैं कि त्रिभुज ए ओ बी समरूप हो जाएगा त्रिभुज सी ओ डी के। कैसे? तो यहाँ हो जाएगा साइड एंगल साइड समरूपता, तो समरूप हो गया। तो यहाँ पे आपको पता है कि दो समरूप त्रिभुजों के, दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, अनुपात बराबर होता है। ठीक है, दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो मैं यहाँ पे ए ओ बटा में ओ सी बराबर लिख सकता हूँ ना, ए बी बटा में डी सी, बिल्कुल लिख सकता हूँ। चलिए, तो ये तो आपका एक बटा दो दिया है और ए बी का वैल्यू पाँच है और बटा में आपका डी सी, तो डी सी बराबर कितना हो जाएगा यहाँ से दस सेंटीमीटर, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
चलिए अगला क्वेश्चन।